आपके साथ लगातार नौकरियों की खबर लाने की करम में आज फिर हम आपके सामने पांच ऐसी सरकारी नौकरियों की खबर लेकर के आए हैं अगर आप सरकारी नौकरी की तलाश में हैं अगर आप नौकरी के लिए जद्दो जहद कर रहे हैं तो ये ख़बर आपके लिए हैं और आप सुनिए कि ऐसी कौन सी पांच सरकारी नौकरिया हैं जिसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं इसके application की क्या date है, क्या education qualification है और क्या कुछ notification जारी की गई है चलिए आपको हम विस्तार से बताते हैं जिसमें आपको बताए कि BPSC से लेकर CDS तक और इतना ही नहीं बनारस University में भी आप नौकरी के लिए apply कर सकते हैं नौकरे के लिए संघर्स कर रहे हैं युवाओ के लिए आज हम फिर से पांच नौकरियों की जानकारी लेकर रहा हैं पहले भर्ति CDS की है 441 पदों की इस भर्ती में graduate अभियर्थी apply कर सकते हैं SCST की कोई fees नहीं लगेगी बैंक आफ महरास्ट में apprentice के लिए 3014 पदों पर आवेदन मांगे गए आवेदन के वाल आज तक के लिए क्या गया है इसमें 9000 रुपे सेलरी मिलेंगे Power Grid Corporation of India ने 23 पदों पर भर्ती निकाली है 14 जन्वरी 2023 तक आप फॉर्म भर सकते हैं काशी हिंदु विस विद्याले में 17 पदों पर भर्ती निकली है इसमें 6 पद प्यूंस, स्वीपर और अटेंडेंट की है BPSC में Assistant Teacher की भर्ती के लिए आज तक ही आवेदन किया जा सकता है चलिए आपको हम बताएं सबसे पहले BPSC में Assistant Teacher के लिए आज ही फॉर्म भरी है जिसमें कुल पद है वो तीन है जिसमें General के लिए एक, OBC के लिए एक और SC के लिए एक है वही अगर हम Qualification की बात करें तो Post Graduate होना आपके लिए अनिवारे होगा और Form fees General और OBC के लिए 750 रुपे, SCST के लिए 200 रुपे उम्र 21 से 40 साल के बीच है और जरूरी तारिक जो आपको याद रखनी चाहिए वो है फॉर्म भरने की आखरी तारिक जो की 23 दिसमबर 2022 है सिलेक्शन का जो प्रोसेस होगा वो पहले रिटेन टेस्ट, फिर इंटरव्यू और सैलरी आपको बताए तो 33,000 से 40,000 रुपे महीने की है अगर हम दूसरी नौकरी की बात करें तो CDS भरती में SCST फ्री में आवेदन कर सकते हैं कुलपद 341 है, इंडियन मिलिटरी अकेडमी 100, इंडियन नेवल अकेडमी 22, एफोस अकेडमी 32, ओफिसर्स ट्रेनिंग अकेडमी 147 इतना ही नहीं आपको बताए तो क्वालिफिकेशन अगर आपको इसमें जो चाहिए वो ग्राजुएट आपको होना चाहिए अगर हम उम्र की बात करें तो 19-24 साल के बीच के लोग ही इसके लिए अपलाई कर सकते हैं जरूरी तारीक जो आपको याद रखनी होगी वो है फॉर्म भढ़ने की आखरी तारीक जो की 10 जैनवरी 2023 है सिलेक्शन का प्रोसेस, रिटेन टेस्ट, इंटर्व्यू और फिर मेडिकल टेस्ट के अगर सैलरी की बात करें तो 56,000 रुपय प्रती महीने हैं इतना ही नहीं, अगर हम काशी हिंदू विस्व विद्याले में नौकरी की बात करें तो इसके लिए भी आपके पास बढ़िया मौका है जिसमें कुल पद 17 है, कंसल्टेंट, क्लिनिकल और साइकलोजिस्ट के लिए दो पदे हैं सोशल वर्कर, काउंसिलर और असिस्टेंट के लिए 9, एचेंडेंट, प्यून और स्वीपर के लिए 6 क्वालिफिकेशन जो चाहिए वो कंसल्टेंट, क्लिनिकल, साइकलोजिस्ट के लिए पोस्ट ग्राजुएट शोसल वर्टकर, काउंसिलर के लिए पोस्ट ग्रैजुएट, असिस्टेंट के लिए ग्रैजुएट और एचेंजिंट प्यून स्वीपर के लिए दसवी पास इतना ही नहीं, फॉर्म फीस के अगर हम बात करें तो जेनरल के लिए 1000 रूपए, ओविसे के लिए 500 रूपए अगर आठ जन्वरी से पहले आप फॉर्म नहीं भरते हैं, तो आप इसके लिए अप्लाई नहीं कर सकते हैं, इतना ही नहीं, आपको बताएं कि इसमें जो सिलेक्शन प्रॉसेस है, वो है, पहले रिटेन टेस्ट होंगी, फिर कम्प्यूटर टेस्ट, फिर इंटर्व्यू सेलरी की बात करें, तो सतर से सतर हजार उपे महीने की बीच है, अब हम आपको बताते हैं कि CDS भरती में, CST के लिए आप फ्री में आवेदन कर सकते हैं, CDS ने भी भरती निकाली है, जिसमें इंडियन मिलिटरी अकेडमी के लिए 100, इंडियन नेविल अकेडमी के लिए 22, Officers Training Academy के लिए 187, और अगर हम qualification की बात करें, तो graduate होना important है, यानि graduate होना आपके लिए अनिवार है, अगर आप graduate है, तो ही आप इस vacancy के लिए apply कर सकते हैं, form fees की अगर हम बात करें, तो general और OBC के लिए 200 रूपे, ACST के लिए जैसा कि हमने आपको पहले भी बताया था, इसमें ACST के लिए free आप apply कर सकते हैं, उम्र की अगर बात की जाए, तो 19 से 24 साल के बीच के लोग apply करेंगे, और जो जरूरी date आपको याद रखनी है, वो है form भणने की date, और वो आखरी date है, 10 जैनवरी 2013, इसके भी जो selection process है, वो return test, interview और medical, और अगर आप इन सारी चीज़ों में पा अगर हम लास्ट जो पांचवे vacancy की बात करें, तो वो है bank of महरास्ट में apprentice के लिए, इसके लिए आप आज ही form भरें, इसकी जो form की आखरी date है, वो 23 नवंबर 2022 है, उम्र 20 से 28 साल के बीच, कुलपद जो है वो है 314, जिसमें general के लिए 147, OBC के लिए 75, EWS के लिए 27, SC के 23, ST के लिए 22, और अगर हम qualification की बात करें, तो graduate, अगर आप graduate है, तो ही आप इस vacancy के लिए apply कर सकते हैं, general और OBC के लिए 150 रुपए form की fees दी गई है, और SC, ST के लिए 100 रुपए दी गई है, इसके भी selection की process, academic score की merit list पहले देखी जाएगी, फिर a document verification होगी, और फिर आपकी medical test हो तो आपने ये सारे जो criteria's थे वो आपने देखे और आपको हमने बताया कि 5 ऐसी नौकरिया हैं, जिसके लिए आप apply करें, और आपके जो भी friends, families या family member या अगर खुद नौकरी के तलाश में हैं, वो भी सरकारी नौकरी के तलाश में हैं, तो हमने आपको ये 5 vacancy के बारे में अगर आप भी इन criteria को पूरी करते हैं, अगर आपके पास भी age limit है और जो भी education qualification की requirement है, अगर आप उसे पूरी करते हैं, तो आप आज ही जाए और इसके लिए apply करें, इतना ही नहीं है, आपको बताया कि आगे भी हम ऐसे ही पाज सरकारी नौकरियों की खबर लेते आते रहे तो चलिए इस खबर में बस इतना ही और भी वीडियों और अपडेट्स के लिए आप देखते रहे न्यूस फोरनेशन